नमस्कार। इन नौ कारणों की वजह से घर घर में hanuman chalisa पढ़ी जाती है। आप सभी जानते हो भगवान hanuman को कलयुग का देवता कहा जाता है। उनको वरदान है कि अगर कलयुग में सबसे ज्यादा प्रभाव होगा किसी भगवान का तो भगवान hanuman का होगा, और इसी वजह से घर घर में भगवान hanuman पूजे जाते हैं। तो ये भगवान hanuman की hanuman chalisa आखिर हमें क्यों पढ़नी चाहिए और भारत के घर घर में hanuman chalisa क्यों पढ़ी जाती है? इन नौ कारणों की वजह से। और वो कौन से हैं ये देखिए। नंबर वन, अदृश्य शक्तियों से बचने के लिए। कहते हैं ना कि भूत पिशाच निकट नहीं आवे, hanuman chalisa में एक लाइन है। आपके आसपास कोई अदृश्य शक्तियां हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकती है, उन अदृश्य शक्तियों से निपटने के लिए hanuman chalisa पढ़ी जाती है। नकारात्मक शक्तियों से बचने के लिए hanuman chalisa पढ़ी जाती है। सेकंड, अचानक घटना या दुर्घटना से बचने के लिए hanuman chalisa पढ़ी जाती है। व्यक्ति के जीवन में अचानक संकट आ जाता है या कोई अचानक दुर्घटना हो जाती है, तो उन अचानक संकट और अचानक सडन दुर्घटना से बचने के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। बस आपके मन में विश्वास होना चाहिए। अगर आपके मन में विश्वास है ना तो अचानक संकट नहीं आएगा, कोई भी अचानक आपके जीवन में दुर्घटना नहीं होगी। थर्ड, भय से मुक्ति पाने के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। बहुत से लोगों के मन में एक अनजाना सा डर रहता है, कुछ भी काम करते हैं तो एक अनजाना सा डर मन में बैठा रहता है किसी बात का। तो जिसके भी मन में कोई भी अनजाना सा डर बैठा रहता है, अंदर कॉन्फिडेंस नहीं रहता है, तो उसको hanuman chalisa पढ़नी चाहिए। भय से मुक्ति पाने के लिए लोग hanuman chalisa पढ़ते हैं और उसका असर भी होता है। फोर्थ, मानसिक शांति के लिए hanuman chalisa पढ़ी जाती है। बहुत से लोगों के परिवार में शांति नहीं होती है, नौकरी में शांति नहीं होती है, बिजनेस में शांति नहीं होती है, घर परिवार में क्लेश होता है। तो मानसिक शांति पाने के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। और जब आप hanuman chalisa पढ़ते हो तो थोड़े दिनों बाद आपको मानसिक शांति मिलने लगती है। फिफ्थ, रोगों से मुक्ति के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। आपके शरीर के अंदर कुछ भी रोग है ना, तो रोज hanuman chalisa पढ़िए। बस आपके मन में आस्था होनी चाहिए, आपके मन में विश्वास होना चाहिए और आपके मन में अटूट श्रद्धा होनी चाहिए भगवान hanuman के प्रति।
अगर आप रोज hanuman chalisa पढ़ते हो ना तो आपके अंदर कोई सा भी रोग हो वो एक न एक दिन जरूर मिट जाएगा। संकट से बचने के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। भगवान hanuman को संकट मोचन भी कहा जाता है। किस लिए कहा जाता है? इसीलिए कहा जाता है कि मनुष्य के ऊपर अगर कोई भी अचानक संकट आ जाए, अचानक कोई विपदा आ जाए, अचानक कोई मुसीबत आ जाए तो hanuman जी उसकी रक्षा करते हैं। तो रेगुलर hanuman chalisa पढ़ने से आपके जीवन में आने वाले अचानक संकट से भी आपको मुक्ति मिलती है। सेवन, बल, बुद्धि और विद्या, इसके लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। बल, विद्या और बुद्धि के देवता हैं भगवान hanuman। भगवान hanuman को ये सिद्धियां मिली हुई हैं कि जो भगवान hanuman की स्तुति करता है ना, उसको बल मिलता है, उसको विद्या मिलती है और उसको बुद्धि मिलती है। तो इस कारण की वजह से भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। जो इंसान रेगुलर hanuman chalisa पढ़ता है ना, तो उसको बल मिलता है, उसको विद्या मिलती है और उसको बुद्धि मिलती है। ग्रह क्लेश की शांति के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। कभी-कभी कुछ अदृश्य शक्तियां होती है जो आपके घर में सुख नहीं देख सकती है, आपके घर से जलती है, तो उनका नकारात्मक प्रभाव आपके घर पर पड़ता है और आपके घर में ग्रह क्लेश होता है। तो उस ग्रह क्लेश की शांति के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। और जब आप hanuman chalisa पढ़ते हो तो वो अदृश्य शक्तियां, जो नकारात्मक शक्तियां होती है आपके घर के ऊपर, वह दूर हो जाती है। भगवान hanuman वह दूर कर देते हैं। राहु, केतु और शनि से बचने के लिए भी hanuman chalisa पढ़ी जाती है। कहता है ना कि कुंडली में योग बनते हैं शनि के, राहु के, केतु के, और जब ये योग बनते हैं ना तो इंसान राजा से रंक बन जाता है। लेकिन जो लोग hanuman chalisa का रोज पाठ करते हैं ना, भगवान hanuman पर श्रद्धा रखते हैं ना, उनके जीवन में शनि, राहु और केतु का प्रभाव बहुत कम होता है, बिल्कुल शून्य के बराबर होता है। राहु, केतु और शनि उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते जो hanuman chalisa का रोज पाठ करता है। तो इस नौ कारणों की वजह से hanuman chalisa पढ़ी जाती है और भारत के घर घर में hanuman chalisa पढ़ी जाती है इन नौ कारणों की वजह से।